सिरी विवेग ठाकूर अधन्य सभापती महुदे मैं आपको धन्यवाद देना चाहूँगा कि आपने माने राश्पती जी के अविवाशन पर धन्यवाद प्रस्ताव के इस चर्चा में मुझे अपने विचार रखने का उसर दिया सभापती महुदे मेरे मित्र मनोज जी अभी कह रहे थे कि वो इस बात से बहुत चिंतित हैं कि एक वर्ष को क्यों चर्चाओं में इतना महत्वत दिया जा रहा है दोजार चौदर मुझे लगता है सभापती महुदे कि काश मा भारत के संजे अगर 2014 में अगर जिंदा होते तो उनका वर्णन क्या होता उससे पहले के कालखंड का और वही सही जवाब जो है मिल जाता कि क्यो 2014 का महत्व है क्या बोलते संजे अगर पूछा जाता कि भारत कैसा दिख रहा है तो शायद ये इसके अलावा और कुछ बोल नहीं पाते कि पुर्वत्तर में आग लगी वी है कश्मीर जल रहा है बंबई में आतंकी घुसेवे हैं लोगों को मारते जा रहे हैं पूरा देश लाइव उस चीज़ को टीवी पे देख रहा है सरकार की अनुवती नहीं है दुश्मन पता है कि पलट वार करे फौज हतो साहित बैठा हुआ है नौजवान आशा की सब किरन भूल चुका है इंडिया इस अल्मोस्ट लैंड अफ नो अपर्चुनिटी और वहां से एक सोयवे भारत को संगटित करते वे दोनों हाथ उठाके करतवे पत पे दोड़ाते वे विजेपत की यात्रा पे 2014 के बाद भारत के ये शस्वी आदर्णिय पुदान मंति लेके चले हैं ये महत्व है 2014 का स्वापती महुदे हमारी सरकार के ये नौ वर्ष गरीब किसान दलित आदिवासियों वंचितों पिछड़ों ग्रामीन भारत की सर्शक्तिकर्ण के नौ वर्ष रहे और मुझे कहने में जरा भी अतिश्योक्ति नहीं है कि नौ साल उपलब दिया नहीं बेमिसाल पिछले वर्ष बिहार में मैं जो गाओं में भ्रमन के दोरान कुछ गरामीनों से पूछा कि कैसा लग रहा है आपको तो एक गरामीन ने एक ही लाइन में जवाब दिया विपक्ष के साथ पर भारी मोदी जी के आठ सवापती मोदे जिस प्रकार नौरात्र में नौ देविया नौ शक्तियों की प्रतीख होती है उसी प्रकार हमारे यश्रस्वी आदर्निय प्रधानवंति शिर्नरिन मोदी जी के नित्यतु में हमारी सरकार ने नौ शक्तियों के माद्यम से ग्रामीन भारत को सरशक्त करने क काम किया है और यही नौर शक्तिया है जो भारत को इस अम्रित काल में प्रविश करने में साहता की है इनका विवरन संचित में करना चाहूंगा ये नौर शक्तिया है क्रिशी शक्ति आदिवासी शक्ति जल शक्ति राष्ट्र शक्ति व्यापार शक्ति स्वास्त शक्ति नारी शक्ति गती शक्ति विद्या शक्ति सुवापती महुदय आदर्निय प्रधानमंती जी के प्रयासों के कारली आज भारत विश्व की दस्वी बड़ी अर्थ विवस्था से विश्व की पांच्वी बड़ी अर्थ विवस्था बन गया है और ये तभी संभव हो पाया है जब ह हमारी सरकार ने ग्रामीन अर्थ व्यवस्था, अधार बूत अफसरनरचना और ग्रामीन भारत के विकास और कल्यान के लिए निरंतर कदम उठा हैं। राश्ट्रपती महत्मा गांधी ने भी कहा था, The progress of the country lies in the development of the rural villages, rural economy and rural skills. और rural economy का विकास तभी संभव है जब हम अपनी क्रिशी शक्ति का पुन्ता उप्योग करेंगे और अपने किसानों को सब्रेद बनागे और स्वयोग करेंगे नीतियों से ना कि बाप्तों से. सब पती महत्मा मुझे तो ऐसा लगता है कि किसान मजदूर शब्द और उनके भावनाओं से राजनीत में जितना दुरूप्योग और छेड़ शाड़ हुआ है उतना शायद ही किसी शब्द का आज तक हुआ हुआ. अगर ये शब्द को वोकेबुलरी से अगर हटा दिया जाए तो शायद मेरे समाजवादी और वामपंथी दोस्ट जो है बड़े अस्मंजस में पढ़ जाएंगे कहां से शुरू करें कहां से आरम करें. लेकिन पहली बार ये एक ऐसी सरकार आई जो किसांद जुबान बंद किसांद को मजदूर को गरीब के बारे में उनके भावनाओं को समझने की कोशिश की और ये हैसास किया कि किसांद को भी सीधे मदद की ज़रूरत. इस क्रम में हमारे सरकार ने प्रदान मंत्री किसांद सम्मान निदी की शुरूरत की और चार वर्ष पुर्ट होने जा रहे हैं सवापती महोदे इस योजना में 2.24 लाग करोड रुपे भारतिय किसांद को प्रदान किये जा चुके हैं और जिसमें से 1.7 लाग करोड सवापती महोदे क्रिशी शक्ती का एक महत्वपूर्ण पक्षे प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना ये समाने बात पही है जब नाशनल लॉगडाउन लगा था तो बड़ा सोर मचा कि जो रोज कमा के खाते हैं लाखों की संख्या में मर जाएंगे एक व्यक्ती न सिक्योर्ड अबादी के रूप में नाशनल फूट सेक्योरिटी एक के तहट हमारी सरकार जो है निरंतर उनको इस्क राशन दिये जा रही है और सभापती महोदे नोटिस करने वाली ये बात है कि एकनॉमिक सर्वे प्रस्तुत किया है कि यूएन डिपी के रिपोर्ट के हमारे पीएम समान निधी के बारे में क्या क्या राय रखते रहे इसलिए मैं आपको 2019 में जब ये योजना की शुरुआत हुई थी तब ले जाना चाहूंगा जब देश के ग्यानी पुरवित मंत्री और कॉंग्रेस के बड़े निता जो हमारे सदन के भी सदसे हैं क्या कह बैठेते हैं नाथिंग कैन बी मोर शेमफुल इन डिमॉक्रसी दें ड्राइफ वोट्स अर्थार्थ देश का मुख विपक्षिदल किसानों को रिश्वत खोर समझता है रिश्वत देकर वोट देते हैं इससे वड़ी शर्म की बात कुछ भी नहीं हो सकती है और यही लोग COVID-19 की महमारी के समय चिलाचिलाकर कहे कि गरीबों के हाथ में पैसा पहुचाना पड़ेगा पैसा पहुचाना पड़ेगा हमारी सरकार ने 1.73 लाग करोड रुपे COVID-19 महमारी में सीधे जनता के हाथों में दिये और उन्हें यह योजना रिश्वत खोरी दिखाई देती है मित्रों को अचा हमारे संस्था पे उन्हें विश्वासी नहीं है एक और UNDP की रिपोर्ट का हवाला देना चाहूंगा UNDP की Multidimensional Poverty Index रिपोर्ट में वर्ष 2005 और 6 में जिक्र है कि 65 करोड भारतिय गरीवी रेखा के नीचे थे और आज 2019 से 21 में यह संख्या 23 करोड तक पहुँच गई अर्थात भारत ने 41.5 करोड भारतियों को गरीबी रेखा से बाहर निकाला है गरीब के जीवर में मूल चुक सुधार के पीछे हमारी सरकार की कल्यानकारी योजना है और जो लोग किसानों की आयको दोगुना करने का मजाक उलाते हैं उनको मैं यह बताना चाहूंगा कि हमारी सरकार के 9 वर्ष के दोरान पर कैपिटा इंकम दोगुना होके 1.97 लाक रुपया हो गया है और थात हमारी सरकार ने लोगों को विशेश कर किसानों की आयको दोगुना पढ़ने में महतोपून भूमी का निवाई सवापती महुदै ग्रामीन भारत की दूसरी महतोपून शक्ति आदिवासी शक्ति पर आता हूं पिछले नौ वर्षों के दौरान हमारी सरकार ने आदिवासी शक्ति के मादम से देश को बहुत मजबूती प्रदान करने का काम किया है जब ग्रामीन विकास की बात हो आदिवासीों दलितों वन्चितों की बात पर देश के विभूती स्वर्गिया नाना जी देश्मु का उलेख न हो तो ये बात अनुचित होगी उन्होंने कहा था कि हम अपने लिए नहीं अपनों के लिए हैं और अपने वो हैं जो सदियों से पिछड़े वन्चित और उपेक्षित इन्ही विचारों से प्रेणा लेते हुए हमारी सरकार ने प्रदान मंत्री आदिय आदर्श ग्राम योजना के शुरुआत कर 36 हजार आदिवासी एवं जन्जाती गाओं के कल्यान का मार खोला है तथा इस बजट में सरवादिक उपेक्षित घुमंतु जन्जातियों के लिए 15 हजार करोड की धनराशी के साथ पीएम पीवी टीजी पर्टिकुलर्ली वल्नरबल ट्राइबल ग्रूप योजना की शु स्कूल द्वारा दिवासी छेत्रों में शिक्षा प्रदान करने का महत्वफूल काम भी करें इसी बीच में सवापती महोदे गरीब किसान की पीड़ा को समझते समय मुझे लगा कि गुलजार साहब की दो पंक्तियां यहां पर जरूर रखना चाहूंगा उन्होंने कहा भी लोगों ने दुगा में बरसात ही मांगी गरीब किसान की पीड़ा समझे एक तरफ वह बरसात भी मांग रहा है लेकिन एक तरफ वह यह भी सोचता है कि बरसात का महिना किसी तरह निकल जाए और उसकी च्छत रखी गए इस भाव को हमारी सरकार ने समझा इसलिए अधिवासी और दलिफ परिवारों को दिये गए सवापती महोदय हमारे विपक्ष को हमारे बातों पर भरोसा तो है इसलिए प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन पर नाशनल इंस्ट्यूट और पब्लिक फैनांस और पॉलिसी एनाई पी एफपी का एक अध्यन मैं उसका जिक्र करना चाहूंगा उन्होंने यह पाया कि नकेवल लोगों को पक्का मकान मिला बल्कि योजना के तहत इस्थमाल किये जाने वर ले कंस्ट्रक्शन मटीरियल भी उच गुनुवत्ता के थे जो अपने आप में इस योजना की सार्थकता कुस्षिद करता है सवापती महुदे क्योंकि दलितों वंचितों किसानों आदिवासियों की बात हो रही है और मैं बिहार के दो महान विभूती अभी तक के देश के सबसे बड़े किसान नेता स्वामी सहजानन सरसोती और राश्रकवी रामधारी सिंग दिनकर का उलेख न करूं ये अनुचि पृत रहे उनको देखते वे राश्रकवी दिनकर नियोंने दलितों के स्थनियासी की सभादी ऐसे कहने में कोई उतिशोक्ति नहीं होगी कि हमारे यशर्सी प्रधान मंती भी आधूनिक भारत के दलितों के सभाती महुदे में दिनकर जी के ही शब्दों में के जो अनों स् पूल कमल का, वह आया जैसे जल उपर आय फूल कमल का, वह आया भूपर आय जयों सौरव नमंडल का, लोक भाव अंजली ले सबके लिए, लिए कल्यान, आया है वह के जो गती से धीर हीर गुणवान आया है जैसे सावन के आते मेग गगन में, आया है जैसे आता कभी सन्यासी मतुबन में, हवन पूत कर में सुदंडले मुन्नित भाल विरागी, आया है नफपत दिखलाने दलितों का सन्यासी प्रदानमंति दलितों के सन्यासी इसलिए भी हैं क्योंकि एक तरफ प्रयाग राज कुम में सफाई कर्मियों के पावध होते हैं और वहीं दूसरी ओर मैनुल स्केवेंजिंग को खत्म करने है तू मशीन से मैनुल की सफाई है तू योजना की शुरुवात भी करते हैं इसलिए उन्हें आदुनिक बारत की दर्दितों का सन्यासी करने में तनिक भी संशे नहीं रखना चाहिए और ना है सवापती महते मैं आदरनी प्रदानमंति के द्वारा संसर में मन्रेगा पर दियेगा एक बयान का स्परण कराना चाहूं बड़ा चर्चा चल रहा है जब से यह बजट आया है मन्रेगा पर और जो सबसे और यह भी बलायता है कि पत्रकार ये नहीं लिखते वो नहीं लिखते और जो एक अदभूत देटा है जिसका मैं जिक्र करना चाहूंगा कि मन्रेगा में हमने क्या चेंज किया और उसको लेकर जो डेटा है मैं प्रस्तूत करता हूं 2014 में जब हम इनकी सरकार थी मन्रेगा के तहट केवल 17.6 परसेंट ऐसेट क्रियेशन रहा है और जब कि हमारी सरकार आने के बाद जो दिशाविहीं तरीके से चल रहा है उसे हमने और्गनाईज किया और उसी का परिणाम है कि इस काल खड में 61.2 परसेंट एसेट क्रियेशन हुआ है मन्रेगा के मार्गम से फर्क साफ है सवापती महुदे ग्रामीन भारत की तीस्टी महतुर्ण शक्ती है जल शक्ती स्वच्छ जल का क्या महत्व है आप उस महिला से पूछिए जो कई मीलों चल कर अपने परिवार के लिए पानी लेकर आती है एक बड़ा अच्छा वाक्य है जो अमेरिकन पोईट और राइटर थे है लूसी लारकॉम उन्होंने कहा है प्रधान मंत्री जी सोएं ऐसे राज के मुख मंत्री थे जहां शुद पेजल की बहुत गंभीर समसा थी उस समस्या का भी हल निकाला हर घर में नल से जल पहुंचाने का काम किया और जब प्रधान मंत्री बढ़े तो इस योजना को संपूर देश में भी लागू किया स्वापती महुदे जल की विवस्था के साथ साथ जो स्वच्चता और शौच की बात जब लाल की लिए से हुआ तब हमारे विपक्ष्य ने मजाक उड़ा है पर उन्तु दूर दिश्टी इन्हें समझी नहीं है हमारी सरकार ने 10.9 करोड व्यक्तिकर्ट शौचालों का निर्मान स्वच भारत मिशन के तहत भी किया एक किसान से बहतर जल की कीमत कोई क्या समझे सिचाई का पानी किसानों को खेते के लिए कितना महत्वपूर्ण है इसकी कोई कलपना नहीं कर सकता इसलिए हमारी सरकार ने 2015 में प्रधान मंत्री किशी सिचाई उजना की शुरुआत की और 37 परसेंट हिस्सा जो सिचाई का था रगाज उसका आंकड़ा बढ़कर 49 प्रतिशत हो गया है हरगर नल्ट से जल और पर ड्रॉप मोर क्रॉप के मादम से ग्रामीन भारत के विकास में हमारी सरकार महत्वपूर्ण घुमिका निवारी है विशे तो काफी है सबापती महोदे लेकिन अंतवे मैं यही कहना चाहूंगा कि जो राष्ट कभी दिनकर ने जो कहा है कि वसुधा का नेता कौन हुआ वसुधा का नेता कौन हुआ भुकंड विजेता कौन हुआ अतुलित यश्क्रेता कौन हुआ नवधर्म प्रनेता कौन हुआ जिसने न कभी आराम किया विगनों में रहके नाम किया आधरनी सवापती महोदे मैं माननी राष्ट्रपती जी के अविवाशन का स्वागत तो समर्थन करता हूं देने वागत सिरी केसी वेनु गुपाल 10 मिनिट्स